और ऊपर से माँ गाली भी दिए। अब आप बताइए उस समय उनको देखते या आप लोग के प्रोटोकॉल फॉलो करते? ठोक दिए।
Hey guys, welcome back to the Entertainment Lab. और आज हम आपको लेके जाएंगे मिर्ज़ापुर के सीज़न वन की कहानी में। तो कहानी शुरू होती है जहां अखंडानंद त्रिपाठी यानी कि कालीन भैया मिर्ज़ापुर के किंग हैं और वो कालीन की आड़ में अफीम और कट्टों का बिजनेस करते हैं। उनके एक बेटे हैं फूलचंद त्रिपाठी यानी कि मुन्ना भैया, और वो एक बारात में एक दूल्हे को गोली मार देते हैं।
बैंड बज गया।
कालीन भैया की बीवी है बीना, जो कि कालीन भैया से एज में बहुत छोटी हैं और वो उनकी दूसरी बीवी है जिन्हें वो खुश नहीं कर पा रहे हैं। मरे हुए दूल्हे का परिवार एक वकील रमाकांत पंडित के पास जाते हैं। रमाकांत के तीन बच्चे हैं, गुड्डू, बबलू और डिम्पी। ये सब मुन्ना भैया के साथ एक ही कॉलेज में जाते हैं। गुड्डू और मुन्ना एक ही लड़की को पसंद करते हैं, स्वीटी। पर स्वीटी गुड्डू को पसंद करती है। स्वीटी के पापा पुलिस में हैं और कालीन भैया को मुन्ना के कांड की खबर दे देते हैं,
और तुम इतनी छोटी सी बात पे हक दिए बे।
जिसके बाद मुन्ना रमाकांत के घर जाके उनको डराता है तो गुड्डू और बबलू उसे बहुत मारते हैं, जिसके बाद दोनों को कालीन भैया बुला लेते हैं। कालीन भैया इस बात से गुड्डू और मुन्ना से बहुत इम्प्रेस हो जाते हैं और दोनों को अपने साथ काम में लगा लेते हैं। पर मुन्ना भैया इस बात से बहुत चिढ़ जाते हैं। गुड्डू और बबलू पहले अपने पापा से केस वापस लेने को कहते हैं, बट वो उन्हें भगा देते हैं। तो वो दूल्हे के घर जाके उनको धमका के केस वापस करवा लेते हैं। रति शंकर जो कि कालीन भैया का दुश्मन होता है, मुन्ना को मारने के लिए आदमी भेजता है, लेकिन मुन्ना उसे ही मार देता है। मिर्जापुर का एक पॉलिटिशियन जेपी यादव कालीन भैया से इलेक्शन के लिए पैसों की डिमांड करता है, तो कालीन भैया लाला के पास एक्स्ट्रा अफीम लेने जाते हैं। वापस आते हुए रति शंकर के आदमी उन पे अटैक कर देते हैं।
मकबूल, भोसड़ी वालों को जिंदा पकड़ना है।
कालीन भैया को गोली टच करके निकलती है, लेकिन वो बच जाते हैं। इसके बाद कालीन भैया गुड्डू और बबलू को कट्टों का बिजनेस एक्सपांड करने के लिए देते हैं। बीना का अपने घर के नौकर राजू के साथ चक्कर चल रहा होता है। वहीं कॉलेज में प्रिंसिपल गोलू, जो कि स्वीटी की बहन है, उसे इलेक्शन लड़ने के लिए कहते हैं, वो भी मुन्ना भैया के अपोजिट। दूसरी तरफ मुन्ना गुड्डू को स्टेरॉइड्स देते हैं बॉडी बिल्डिंग के लिए। मुन्ना का दोस्त कंपाउंडर कालीन भैया को मारने की बात करता है, जब मुन्ना भैया किंग ऑफ मिर्जापुर बनने की बात करते हैं। पहले तो मुन्ना भैया बहुत गुस्सा करते हैं, लेकिन इस बात को कंसिडर भी करते हैं। गुड्डू और बबलू कट्टों के व्यापार में काफ़ी प्रॉफिट बनाते हैं, तो कालीन भैया उन्हें अफीम के बिजनेस में भी इंक्लूड कर लेते हैं। फिर वो दोनों हिजड़ों से अफीम बिकवाते हैं। दूसरी तरफ रमाकांत सीएम को लेटर भेजते हैं मिर्जापुर में बढ़ते क्राइम को देख के, तो एक नया एसएसपी मौर्य को भेजा जाता है। होली के दिन पूर्वांचल के माफिया लोगों की मीटिंग होती है कालीन भैया के घर पे, जहाँ पे मुन्ना और जेपी में थोड़ी कहा सुनी हो जाती है।
चूतिया है ये इंपॉर्टेंट नहीं है, हमारा लड़का है ये इंपॉर्टेंट है।
जेपी यादव को बेइज्जती फील होती है तो वो रति शंकर को सपोर्ट करने की बात करता है। मौर्य अब एक स्पेशल टीम बनाता है और गुड्डू बबलू पे अटैक करता है, पर वो बच जाते हैं। कालीन भैया दोनों को अंडरग्राउंड होने को कहते हैं। वहीं दूसरी तरफ मुन्ना भैया के कहने पे कंपाउंडर कालीन भैया को मारने जाता है, लेकिन पकड़ा जाता है और फिर उसे मुन्ना के सामने ही मार दिया जाता है। गुड्डू और बबलू अब एक बिजनेस के लिए जौनपुर जाते हैं और पता चलता है कि उन्हें रति शंकर शुक्ला ने ही बुलाया था और वो उन्हें उनकी टीम ज्वाइन करने का ऑफर देता है, जिसपे गुड्डू शुक्ला को मार देता है।
अब या तो तुम हमारे साथ रहोगे या इनके।
कालीन भैया इस बात से काफी भड़क जाते हैं कि उनसे पूछे बिना उन्होंने शुक्ला को कैसे मार दिया। अब गुड्डू और स्वीटी की शादी हो जाती है, जिसपे मुन्ना बहुत दुखी होता है और कालीन भैया पे अटैक के लिए गुड्डू को फ्रेम कर देता है। कालीन भैया इस बात से खफा होकर गुड्डू को बॉडी बिल्डिंग कंपटीशन हरवा देते हैं, जिसपे गुड्डू काफी भड़क जाता है। जिसके बाद कालीन भैया मुन्ना को गन देके तांडव मचाने की परमिशन दे देते हैं। अब डिम्पी के एक दोस्त की शादी में सब लोग जाते हैं। गुड्डू स्टेरॉइड्स के साइड इफेक्ट से थोड़ा बीमार होता है। दूसरी तरफ एसएसपी मौर्य अफीम के बिजनेस को कालीन भैया से कनेक्ट कर लेता है, लेकिन कालीन भैया उसकी पूरी टीम को उसके सामने ही मरवा देते हैं और उसे धमका के छोड़ देते हैं। बीना का राज भी बाबूजी को पता लग जाता है और वो राजू का कटवा देते हैं और खुद बीना के साथ सेक्स करते हैं। शादी में अब मुन्ना भैया पहुंच जाते हैं और फायरिंग करने लगते हैं। इसके बाद वो स्वीटी और बबलू को मार देते हैं, लेकिन गोलू और गुड्डू यहाँ बच जाते हैं और चारों तरफ फायरिंग होने लगती है। और यहाँ हम देखते हैं कि सीज़न वन को एंड कर दिया जाता है। अब हम सीज़न टू का वीडियो जल्द ही लेके आएंगे, तो तब तक के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अगर ये वीडियो पसंद आए हो तो इसे लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।